आज सुप्रीम कोड में कपिल सिबल ने कहा कि बीजेपी के मैनिफेस्टों में है एजेंडा पे है राम मंदिर का मुद्धा तो 2019 चुनाव के बाद इस मुद्धे पे बातचीत होनी चाहिए सुनवाई होनी चाहिए क्योंकि इसका माइलेज ले सकती है बीजेपी कपिल सिबल ने बात रखी है तो आपको लगता है कि इसका माइलेज लेने की कोशिस कर रही है बीजेपी लेगी 2019 के बाद सुनवाई होनी चाहिए इस पूरे मद्धे को देखा जाना चाहिए अब उन विचारों को मैंने आपको पहले ही कहा ना किसी की अंगूठी समुदर में खो गई अब वो ढूड़े जा रहा है अब क्या है कि कांग्रेस की विजय सत्ता की आकंग्शा ये बहुत गहरे निराशा के समुदर में दूब गए हैं वो लोग वो इसी को भूल गए है कि 2014 के चुनाओं में हम किलियर मेजोर्टी से जीते हैं हम उत्तर प्रदेश में किलियर मेजोर्टी से जीते हैं अभी हम उत्तर प्रदेश की सारी लोकल बोडी जीत गए अच्छा मैं ललित पूर 40 साल बाद जीती हूँ अपनी खुद की नगर पाल इसलिए उनका ये कहना कि इस मुद्दे को आगे कर दो या पीछे कर दो यह नहीं समझ पा रहे हैं कि इससे उन्हें कोई लाव नहीं होने वाला क्योंकि लोगों का विश्वास बूख हो चुके हैं और विश्वास ऐसा खोया है जैसे समुदर में उठीक हो जाती है वो नहीं बोल पाएंगे ना बुलवा पाएंगे